हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 10 की भूगोल की बुक से चैप्टर नंबर 4 कृषि की पार्ट 5। पिछले क्लास में हमने पार्ट 1 से लेकर पार्ट 4 तक कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ेंगे कृषि की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, रोजगार और उत्पादन में योगदान। यानी कि कृषि की हमारे देश की अर्थव्यवस्था पर, रोजगार पर और उत्पादन में क्या योगदान है, क्या कंट्रीब्यूशन है। कृषि अर्थव्यवस्था में क्या योगदान करती है, रोजगार में क्या योगदान करती है और उत्पादन में क्या यो, योगदान करती है। यहाँ लिखा है कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी रही है। कृषि क्या है, हमारे इंडिया के इकोनॉमी में अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी रही है। सकल घरेलू उत्पाद में कृषि के योगदान का अनुपात उन्नीस सौ इक्यावन से लगातार घटने के उपरांत भी ये 2010 से 11 में देश की लगभग बावन प्रतिशत जनसंख्या के लिए रोजगार और आजीविका की साधन थी। सकल घरेलू उत्पाद मीन्स जिसे हम जीडीपी कहते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो जो सकल घरेलू उत्पाद है, जीडीपी है, इसमें कृषि की जो कंट्रीब्यूशन है, इसके कंट्रीब्यूशन की जो रेशियो है, जो अनुपात है, वो उन्नीस सौ इक्यावन से लगातार घट रही है। लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन से लगातार घटने के बाद भी 2010 से 11 में देश की लगभग बावन प्रतिशत जनसंख्या के लिए ये रोज़गार और आजीविका की साधन थी। यानी कि देश के बावन प्रतिशत जनसंख्या को कृषि से ही रोजगार मिल रही थी और आजीविका प्राप्त हो रही थी। कृषि का सकल घरेलू उत्पाद में घटता अंश गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि कृषि में किसी भी प्रकार की गिरावट और प्रगति रोग अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों में गिरावट लाएंगे, जो समाज के लिए व्यापक निहितार्थ हैं। तो कृषि का जो जीडीपी है, जीडीपी में कृषि की जो योगदान है उसका घटता अंश एक गंभीर चिंता का विषय है, एक चिंता का विषय है। क्यों चिंता का विषय है? क्योंकि कृषि में अगर गिरावट आएगी तो देश की अर्थव्यवस्था में भी गिरावट आएगी। कृषि के महत्व को समझते हुए भारत सरकार ने इसके आधुनिकीकरण के लिए भरसक प्रयास किए हैं। अब कृषि हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये कई लोगों को रोज़गार देती है और साथ ही साथ देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करती है। इसलिए भारत सरकार ने इसके आधुनिकीकरण के लिए कोशिश किए हैं। भारतीय कृषि में सुधार के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद व कृषि विश्वविद्यालयों की स्थापना, पशु चिकित्सा सेवाएं और पशु प्रजनन केंद्र की स्थापना, बागवानी विकास, मौसम विज्ञान और मौसम के पूर्वानुमान के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को वरीयता दी गई।
यानी कि भारत की कृषि में सुधार हो, इसलिए भारत की सरकार ने क्या-क्या स्थापना की। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना की गई, कृषि विश्वविद्यालयों की स्थापना भारत सरकार की ओर से की गई और साथ ही साथ पशु चिकित्सा सेवाएं भी उपलब्ध कराए गए, क्योंकि कृषि में पशुओं का भी योगदान होता है, इस वजह से पशु चिकित्सा सेवाएं भी आरंभ की गई और पशु प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई। पशु पशु चिकित्सा सेवाएं किसानों को दी गई और साथ ही साथ पशु प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई। बागवानी विकास यानी कि जो सब्जी उगाना होता है, फसल उगाना होता है और फ्रूट्स का उत्पादन होता है, उसका विकास किया गया। मौसम विज्ञान और मौसम के पूर्वानुमान के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को वरीयता दी गई। यानी कि ये इम्पोर्टेंस दिया गया कि कृषि कृषि के क्षेत्र में एक सुधार लाने की ज़रूरत है, इसलिए मौसम विज्ञान यानी कि मौसम के बारे में कृषि से कृषि के क्षेत्र से जुड़े जो किसान हैं उनको मौसम विज्ञान के बारे में समझाया जाता है और मौसम के पूर्वानुमान के बारे में भी बताया जाता है, ताकि किसान मौसम के बारे में पहले ही जान सकें और उसके अकॉर्डिंग अपने खेतों में फसल उगा सकें। तालिका 4.1 से स्पष्ट होता है कि पिछले वर्षों में सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि हुई है, परंतु इससे देश में पर्याप्त मात्रा में रोजगार के अवसर उपलब्ध नहीं हो रहे हैं। अगर तालिका 4.1 को देखें तो इसके सकल घरेलू उत्पादन में वृद्धि हो रही है, लेकिन फिर भी देश में रोजगार के अवसर नहीं है। कृषि में विकास दर कम हो रही है, जो कि एक चिंताजनक स्थिति है। अब देश में रोजगार के अवसर उपलब्ध क्यों नहीं हो रहे हैं? क्योंकि कृषि के विकास दर कम हो रही है, जो कि एक चिंताजनक स्थिति है। वर्तमान में भारतीय किसान को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा से एक बड़ी चुनौती का सामना कृषि सेक्टर में विशेष रूप से करना पड़ रहा है। यानी कि किसानों को इंटरनेशनल कंपटीशन से एक बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है, कृषि सेक्टर में विशेष रूप से करना पड़ रहा है। रासायनिक उर्वरकों पर सहायकी कम करने से उत्पादन लागत बढ़ रही है। यानी कि जो केमिकल फर्टिलाइज़र है उसमें सब्सिडी कम करने की वजह से उत्पादन की लागत बढ़ रही है। यानी कृषि करने के लिए, उत्पादन के लिए किसानों को ज़्यादा पूंजी लगाने की ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि जो केमिकल फर्टिलाइज़र वो यूज़ करते हैं उसमें सरकार की तरफ से सब्सिडी कम दी जा रही है, इसलिए जो किसान है उनको उत्पादन के लिए उन्हें ज़्यादा पूंजी लगानी पड़ती है और इस तरह से रासायनिक उर्वरकों पर सब्सिडी कम होने की वजह से उत्पादन लागत बढ़ रही है। इसके अतिरिक्त कृषि उत्पादों पर आयात कर घटाने से भी देश में कृषि पर हानिकारक प्रभाव पड़ा है। और इसके अलावा कृषि उत्पादों पर यानी कृषि के जो प्रोडक्ट होते हैं उसके आयात कर यानी कि बाहर विदेशों से जो प्रोडक्ट आते हैं उनके कर घटाने से भी देश में कृषि पर हानिकारक प्रभाव पड़ा है। किसान कृषि में पूंजी निवेश कम कर रहे हैं, जिसके कारण कृषि में रोजगार घट रहे हैं। किसान क्या कर रहे हैं, क्योंकि उनको कृषि में किसी तरह की प्रॉफिट नज़र नहीं आती है, इस वजह से वो पूंजी कम लगा रहे हैं, जिसके कारण कृषि में रोजगार घट रहे हैं। वैश्वीकरण का कृषि पर प्रभाव। वैश्वीकरण किसे कहते हैं? किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को देश के विश्व के दूसरे देशों की अर्थव्यवस्थाओं को जोड़ना ही वैश्वीकरण कहलाता है। वैश्वीकरण कोई नई घटना नहीं है। उपनिवेश काल में भी यही स्थिति मौजूद थी। उपनिवेश काल मीन्स यानी कि कोई एक कंट्री है, वो दूसरे कंट्री में यहाँ के लोग यहाँ जाते हैं, यहाँ पर वो बिजनेस करते हैं और फिर वो प्रॉफिट कमाते हैं, इसे उपनिवेश कहा जाता है। उपनिवेश काल में भी यही स्थिति मौजूद थी। जैसे कि ब्रिटेन के लोग भारत आकर के बिजनेस कर रहे थे और यहाँ वहाँ के लोग रह रहे थे। 19वीं शताब्दी में जब यूरोपीय व्यापारी भारत आए तो उस समय भी भारतीय मसाले विश्व के विभिन्न देशों में निर्यात किए जाते थे और दक्षिण भारत में किसानों को इन फसलों को उगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था। यानी कि 19वीं शताब्दी में जब यूरोपीय व्यापारी भारत आए उस समय भी भारतीय मसाले पूरी दुनिया में और अलग-अलग देशों में एक्सपोर्ट किए जाते थे और दक्षिण भारत में चूँकि मसालों की खेती होती है, दक्षिण भारत में किसानों को इन फसलों को यानी मसालों को उगाने के लिए मोटिवेट किया जाता था। आज भी गरम मसाले भारत से निर्यात किए जाने वाली मुख्य वस्तुओं में शामिल हैं। यानी कि भारत में जितनी भी चीज़ें भारत से एक्सपोर्ट की जाती हैं उन सभी वस्तुओं में गरम मसाले भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं। ब्रिटिश काल में अंग्रेज व्यापारी भारत के कपास क्षेत्र की ओर आकर्षित हुए और भारतीय कपास को ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में निर्यात किया गया। यानी कि जब ब्रिटिश काल में ब्रिटेन के लोग अंग्रेज व्यापारी भारत आए थे, भारत व्यापार करने के लिए आए थे, भारत के कपास क्षेत्र की ओर ब्रिटेन के लोग यानी अंग्रेज आकर्षित हुए थे। क्यों कपास क्षेत्र की ओर आकर्षित हुए थे? क्योंकि ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग था और भारतीय कपास को ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में निर्यात किया गया और भारत की जो कपास थी वो ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग के लिए कपास को एक कच्चे माल के रूप में एक्सपोर्ट किया गया। मैनचेस्टर और लीवरपूल में सूती वस्त्र उद्योग भारत में पैदा होने वाली उत्तम किस्म की कपास की उपलब्धता पर फली फूली। यानी कि मैनचेस्टर और लीवरपूल में सूती वस्त्र उद्योग जो था वो किस वजह से फली फूली? क्योंकि भारत से ही उत्तम किस्म की कपास एक्सपोर्ट की जाती थी। आपने 1917 में बिहार में हुए चंपारण आंदोलन के बारे में पढ़ा होगा। इसकी शुरुआत इसलिए हुई कि इस क्षेत्र के किसानों पर नील की खेती करने के लिए दबाव डाला गया था। अब चंपारण आंदोलन क्यों शुरू हुआ था? चंपारण आंदोलन इसलिए शुरू हुआ था क्योंकि इस क्षेत्र के किसानों पर नील की खेती करने के लिए दबाव डाला गया था। अंग्रेज किसानों को कहते थे नील की खेती करने के लिए। नील ब्रिटेन के सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल था। ये किसान इसलिए भड़के क्योंकि उन्हें अपने उपभोग के लिए अनाज उगाने से मना कर दिया गया था। अंग्रेज ये कहते थे किसानों को कि उन्हें नील की खेती करना है और नील की खेती के अलावा वो अपने लिए भी अनाज नहीं उगा सकते थे, उन्हें अनाज उगाने से मना कर दिया गया था। इसलिए चंपारण के किसान भड़क गए थे और इसी वजह से चंपारण आंदोलन हुआ था। 1990 के बाद वैश्वीकरण के तहत भारतीय किसानों को कई नई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। 1990 के बाद वैश्वीकरण के तहत भारत के किसानों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। अब वो कौन-कौन सी चुनौतियां हैं? चावल, कपास, रबड़, चाय, कॉफ़ी, जूट और मसालों का मुख्य उत्पादक होने के बावजूद, यानी कि हमारा भारत मुख्य उत्पादक है चावल, कपास, रबड़, चाय, कॉफ़ी, जूट और मसालों का, और मुख्य उत्पादक होने के बावजूद भारतीय कृषि विश्व के विकसित देशों से स्पर्धा करने में असमर्थ है और हमारा भारत दुनिया के डेवलपमेंट कंट्री से कंपटीशन करने में असमर्थ है, क्योंकि उन देशों में कृषि को अत्यधिक सहायता दी जाती है, क्योंकि डेवलपमेंट कंट्री में कृषि को ज़्यादा सब्सिडी दी जाती है और हमारे कंट्री में सब्सिडी किसानों को कम दी जाती है। आज भारतीय कृषि दो राहें पर है। आज भारत की कृषि दो राहें पर है। भारतीय कृषि को सक्षम और लाभदायक बनाना है तो सीमांत और छोटे किसानों की स्थिति सुधारने पर जोर देना होगा। भारत की कृषि को अगर लाभदायक बनाना है, जो छोटे-छोटे किसान हैं उनको सुधारने पर जोर देना होगा। हरित क्रांति ने लंबा चौड़ा वायदा किया, परंतु आज ये कई विवादों से घिरी है। हरित क्रांति में ये वादा किया गया था कि अनाज ज़्यादा उपजाए जाएंगे, लेकिन आज ये कई विवादों से घिरी हुई है। किन विवादों से घिरी हुई है? ये आरोप लगाया जाता रहा है कि हरित क्रांति के दौरान रसायनों के अत्यधिक प्रयोग, जल भृतों के सूखने और जैव विविधता विलुप्त होने के कारण भूमि का निम्नीकरण हुआ है। हरित क्रांति के ऊपर ये आरोप लगाया जाता रहा है कि हरित क्रांति के दौरान केमिकल्स का ज़्यादा प्रयोग हुआ है और जल भृतों यानी कि ज़मीन के अंदर जो पानी है वो सूखने और जैव विविधता विलुप्त होने के कारण भूमि का निम्नीकरण हुआ है।
आज जीन क्रांति संकेत शब्द है जिसमें जननिक इंजीनियरी सम्मिलित है। जीन क्रांति क्या होती है, जननिक इंजीनियरी क्या होती है? जननिक इंजीनियरी बीजों की नई संकर किस्मों का आविष्कार करने में शक्तिशाली पूरक के रूप में जानी जाती है, यानी कि यह हाइब्रिड किस्म के बीजों का आविष्कार करती है। वास्तव में कार्बनिक कृषि का आज अधिक प्रचलन है। हकीकत में ऑर्गेनिक कृषि का आज ज़्यादा प्रचलन है, क्योंकि ये उर्वरकों तथा कीटनाशकों जैसे कारखानों में निर्मित रसायनों के बिना की जाती है। कार्बनिक कृषि क्यों प्रचलन है? क्योंकि कारखानों में जो केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं उनका यूज़ नहीं किया जाता और कीटनाशकों का प्रयोग नहीं किया जाता है। इस वजह से कार्बनिक कृषि का आज अधिक प्रचलन है। इसलिए पर्यावरण पर इसका नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता। इस वजह से इन्वायरमेंट पर इसका नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि इस तरह की खेती में केमिकल फर्टिलाइज़र और कीटनाशक का यूज़ नहीं होता। कुछ अर्थशास्त्रियों का ये भी मानना है कि बढ़ती जनसंख्या के कारण घटते आकार के जोतों पर यदि खाद्यान्नों की खेती ही होती रही तो भारतीय किसानों का भविष्य अंधकारमय है। कुछ अर्थशास्त्री का ये मानना है कि अगर बढ़ती जनसंख्या की वजह से घटते आकार के खेतों में खाद्यान्नों की ही खेती होती रही, चावल गेहूं की ही खेती होती रही, तो भारतीय किसानों का भविष्य अंधकारमय है। भारत में लगभग 83.3 करोड़ लोग लगभग 25 करोड़ हेक्टेयर भूमि पर निर्भर हैं। इस प्रकार एक व्यक्ति के हिस्से में औसतन आधा हेक्टेयर से भी कम कृषि भूमि आती है। भारतीय किसानों को सस्यावर्तन करना चाहिए और खाद्यान्नों के स्थान पर कीमती फसलें उगानी चाहिए। भारत के किसानों को सस्यावर्तन करना चाहिए, यानी एक फसल उगाने के बाद दूसरी फसल बोनी चाहिए और खाद्यान्नों की जगह पे उन्हें कीमती फसलें उगानी चाहिए। इससे आमदनी अधिक होगी और इसके साथ पर्यावरण निम्नीकरण में कमी आएगी। और जब किसान सस्यावर्तन करेंगे और कीमती फसल उगाएंगे, इससे आमदनी अधिक होगी और इसके साथ पर्यावरण निम्नीकरण में कमी आएगी। फलों, औषधीय पौधों, बायोडीजल फसलों जैसे जटरोफा और जोजोबा, फूलों और सब्जियों को उगाने के लिए चावल या गन्ने से बहुत कम सिंचाई की आवश्यकता है। भारत में जलवायु विविधता का विभिन्न प्रकार की कीमती फसलें उगाकर उपयोग किया जा सकता है। भारत में कई तरह की जलवायु पाई जाती है, इसमें अलग-अलग तरह की कीमती फसलें उगाकर उपयोग किया जा सकता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.